Hello everyone, welcome to CHAHAL ACADEMY. In this video we are going to study about Citizenship of India. आज के इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि Citizenship का मतलब क्या होता है। अगर आपको इंडिया की या फिर किसी और देश की Citizenship मिल जाती है तो उसके क्या-क्या बेनिफिट्स आप लोगों को मिल सकते हैं और इंडिया के सिटीजन आप किस तरीके से बन सकते हैं या फिर इंडिया की Citizenship आप किस तरह से खो सकते हैं। इसके साथ-साथ अगर आप इंडिया के सिटीजन बनते हैं तो कौन-कौन से राइट्स जो अलग-अलग तरीके के होते हैं, जैसे फंडामेंटल राइट, लीगल राइट्स या कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स आप लोगों को मिल सकते हैं। सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि Citizenship होती क्या है। Citizenship एक ऐसा लीगल स्टेटस होता है जो आपको इस बात की अथॉरिटी देता है कि आप इंडिया में रह सकते हैं। यहां तक कि Citizenship आपके और आपकी सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बीच के रिलेशनशिप को भी पूरी तरीके से फिक्स करता है, यानी कि आपकी जो ड्यूटी रहेगी गवर्नमेंट की तरफ और गवर्नमेंट की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी आपकी तरफ, उस बात को पूरी तरह से हम Citizenship के थ्रू ही प्रूफ कर सकते हैं। यहां तक कि अगर आप इंडिया के सिटीजन हैं तो फंडामेंटल राइट के तहत आप फ्री टू मूव हैं, यानी आर्टिकल नंबर 19 में जो हमें फंडामेंटल राइट दिया गया है कि आप कहीं भी इस देश में घूम सकते हैं या फिर आप इस देश से बाहर जा सकते हैं किसी और देश में घूमने के लिए या किसी काम के लिए, या फिर किसी दूसरे देश से भी इंडिया में आ सकते हैं। ये सारी की सारी चीजें बिना रोक टोक के होती हैं क्योंकि आपके पास इंडिया का सबसे बड़ा लीगल स्टेटस है जिसे हम Citizenship कहते हैं। इसके साथ-साथ अगर आप इंडिया के सिटीजन हैं तो बहुत सारे फंडामेंटल राइट्स और गवर्नमेंट के द्वारा दी जाने वाली बहुत सारी सुविधाएं भी आप लोगों को हासिल होती है। जब हम बात करते हैं कि Citizenship इतनी ज्यादा फायदेमंद क्यों है, तो हमें यह समझना होगा कि Citizenship लेने के बाद हमें इंडिया से रिलेटेड जितने भी सोशो इकोनॉमिक बेनिफिट, पॉलिटिकल या फिर सिविल राइट्स, जितने भी प्रोटेक्शंस होते हैं वो एक्सक्लूसिवली इंडिया के सिटीजन्स को दिए जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप इंडियन गवर्नमेंट में किसी भी तरीके की जॉब करना चाहते हैं या फिर इंडियन गवर्नमेंट से किसी तरह की सब्सिडी लेना चाहते हैं, फ्री फूड, एजुकेशन या फिर मेडिकेशन की किसी भी तरीके की फैसिलिटी चाहते हैं, इसके साथ-साथ लोकसभा, विधानसभा या पंचायत नगर पालिका के चुनाव में वोट डालने की बात हो या फिर खुद इलेक्शन में खड़े होकर इलेक्शन लड़ने की बात हो, यहां तक कि अगर आप पर कोई केस चल रहा है तो आपको फ्री लीगल एड भी दी जा सकती है। और फंडामेंटल राइट के तहत जो आर्टिकल 19 में हम लोग बात करते हैं, right to speech and expression, ये सारे बेनिफिट्स आप लोगों को मिलते हैं अगर आप इंडिया के सिटीजन पूरी तरीके से बन जाते हैं।
अब यहां पर यह बात देखने की जरूरत है कि कोई भी पर्सन इंडिया का सिटीजन किस तरह से बन सकता है। इसके बहुत सारे तरीके हैं। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे आप और मैं इंडिया में पैदा हुए हैं, इसीलिए हम इंडिया के सिटीजन बाय डिफॉल्ट या ऑटोमेटिकली बन जाते हैं, इसे हम कहते हैं बाय बर्थ। या फिर मान लीजिए अगर आप इंडिया से कहीं बाहर पैदा हुए हैं, किसी फॉरेन कंट्री में पैदा हुए हैं और उसके बाद आप इंडिया के सिटीजन बनना चाहते हैं, तो उस प्रोसेस को हम बाय डिसेंट, रजिस्ट्रेशन या नेचुरलाइजेशन के नाम से जानते हैं। या फिर अगर आप किसी दूसरे देश में रहते हैं और उस दूसरे देश की टेरिटरी को इंडियन गवर्नमेंट इंडिया की टेरिटरी में अगर मिला लेता है, तो इंडिया में टेरिटरी जब वो आ जाती है तो ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट आपको भी ये चॉइस दिया जाता है कि आप भी इंडिया के सिटीजन बन सकते हैं, और इस तरीके को हम बाय इनकॉर्पोरेशन ऑफ टेरिटरी कहते हैं। जब हम Citizenship की बात करते हैं तो कानून सिर्फ Citizenship को हासिल करने के लिए नहीं, लेकिन Citizenship को लूज करने यानी खोने का भी होता है। अलग-अलग तरीकों से आपके हाथ से इंडिया की Citizenship जा भी सकती है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप खुद से इंडिया की Citizenship छोड़ना चाहते हैं और किसी और दूसरे देश की Citizenship लेना चाहते हैं, तो इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं बाय रिनंसिएशन। या फिर अगर आप किसी दूसरे देश के सिटीजन बन जाते हैं तो ऑटोमेटिकली आपकी इंडिया की Citizenship भी खत्म हो जाती है, और इस तरीके को हम बाय टर्मिनेशन के नाम से जानते हैं। या फिर अगर आप पर कोई ऐसा गिल्ट या आरोप लगा है जिसे हम देशद्रोह के नाम से जानते हैं, तो गवर्नमेंट भी आपकी Citizenship आपसे ले सकती है और इसे हम डेप्रिविएशन के नाम से जानते हैं। इंडिया की Citizenship से रिलेटेड जो सबसे बड़ा कानून देखा जाता है वो ये है इंडिया की सिंगल Citizenship का कानून, यानी कि या तो आप सिर्फ इंडिया के सिटीजन हो सकते हैं या तो फिर किसी दूसरी कंट्री के सिटीजन हो सकते हैं। आप इंडिया के सिटीजन रहते हुए किसी भी दूसरी कंट्री के सिटीजन कभी नहीं बन सकते, यानी कि डुअल Citizenship का जो कानून है वो इंडिया में बिल्कुल भी लागू नहीं होता है। अब यहां पर हम लोग ये देखते हैं कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो सिटीजन्स को तो अवेलेबल हैं ही, लेकिन एक छोटा सा मिसकंसेप्शन ये है कि ज्यादातर लोगों को ये लगता है सारे के सारे फंडामेंटल राइट्स सिर्फ और सिर्फ सिटीजन्स के लिए ही होते हैं, लेकिन ये पूरी तरीके से गलत है, क्योंकि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने कुछ ऐसे फंडामेंटल राइट्स हैं जो सिटीजन्स के साथ-साथ फॉरेन कंट्री के सिटीजन्स को भी दे रखे हैं, जैसे कि आर्टिकल नंबर 14 से लेकर 18 तक का जो राइट टू इक्वालिटी होता है, या फिर आर्टिकल नंबर 20 और 22 में राइट अगेंस्ट अरेस्ट और डिटेंशन का है, यहां तक कि आर्टिकल नंबर 21 भी, जिसे हम लोग protection of life and personal liberty के नाम से जानते हैं, इस तरह के कुछ फंडामेंटल राइट्स सिटीजन्स और फॉरेन सिटीजन्स को दिए जाते हैं। इसी तरीके के पॉलिटी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को अगर आप डिटेल में और आसान भाषा में पढ़ना चाहते हैं, जो आपकी Civil Services Examination की प्रिपरेशन को और इजी बनाएगा, so for that please keep following CHAHAL ACADEMY. I will see you in the next video. Thank you very much.